हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। तो आज हम बनाएंगे आलू बैंगन की चटपटी मसालेदार सब्जी, जिसे खाकर आप बार-बार खाना पसंद करेंगे। अगर जिसको ये सब्जी पसंद नहीं है वो भी ये खाना पसंद करेगा। और बहुत ही कम मसालों में बहुत ही सिंपल तरीके से प्रेशर कुकर में सब्जी को हम बनाएंगे, झटपट से बन जाएगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। चलिए तो आज की मज़ेदार टेस्टी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है एक टमाटर, जिसके मैंने बीज निकाल के काट लिया है, और 1 inch अदरक ली थी जिसे कि मैंने काट लिया है। 3 से 4 हरी मिर्च ली थी, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। 8 से 10 कर लिया मैंने लहसुन की ले ली थी, और एक मैंने ले लिया था बड़े साइज़ का प्याज, इसे मैंने काट लिया है मोटा मोटा। अब क्या करेंगे, हम इसे मिक्सी के जार में डाल देंगे, सारी चीज़ों को इकट्ठे डाल देंगे और इसे पीस लेंगे अच्छे से। ये देखेंगे मैंने इसे पीस लिया है, एकदम पेस्ट नहीं बनाया है, थोड़ा सा दरदरा सा ही रखा है। इससे क्या होता है कि सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए मैंने ज़्यादा नहीं पीसा। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है 3 आलू मीडियम साइज़ के, जिसे कि मैंने ऐसे पीसेस में काट लिया है और इसे पानी में डाल करके रख दिया था मैंने, ताकि जो ये आलू है वो काले ना हो। और फिर यहाँ पे मैंने ले लिया है बैंगन, छोटे वाले बैंगन लिए जो छोटे साइज़ के आते हैं, इसमें बड़े साइज़ के भी आते हैं, लंबे वाले भी आते हैं, आप कोई भी बैंगन ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है पाइया बैंगन, देखेंगे आप देख सकते हैं। अब इसे हम क्या करेंगे, जो इसका ये चीज़ है ग्रीन ग्रीन, इसे चाकू से उतार देंगे और फिर इसे हम क्या करेंगे, काट देंगे। ऊपर से जो इसकी है डंडी सी वो काट देंगे। फिर जैसे कि हम बैंगन भरते हैं वैसे टाइप में हम इसे उसमें कट लगाते हैं, इसे हम काट देंगे 4 पीसेस में। जैसे चाहे आप वैसे काट सकते हैं बैंगन। मैं ऐसे काट रही हूँ, 4 पीसेस कर रही हूँ इसके एक बैंगन के। और बैंगन को काट करके साथ ही साथ हमने क्या करना है, पानी में डाल देना है। अगर आप पानी में नहीं डालेंगे तो ये काले पड़ जाएंगे। ये देखेंगे सारे बैंगन मैंने काट दिए हैं और पानी में साथ के साथ ही डाल दिए थे। पानी में ऐसे ही इसे छोड़ देंगे। अब ले लेंगे एक प्रेशर कुकर, उसमें डाल देंगे Oil. ये देखेंगे 3 चम्मच इसमें Oil डाल दिया है मैंने, सरसों का Oil. Oil को अच्छे से गर्म कर लेंगे। ये देखेंगे Oil अच्छे से गर्म हो गया है, थोड़ा सा मैंने ठंडा भी कर लिया था ताकि ज़्यादा गर्म था। फिर इसमें डाल देंगे आधे छोटे चम्मच जीरा, 1/4 चम्मच डालेंगे हींग, और जो मसाला पीस के रखा था वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखेंगे अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने। अब इसे मिक्स करने के बाद ऐसे ही 1 मिनट के लिए छोड़ देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे नमक, 1.5 छोटी चम्मच नमक डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। 2 छोटे चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और आधे छोटे चम्मच डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर, आधे छोटे चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और डाल करके अच्छे से मिक्स कर देंगे।
आप देख सकते हैं कि मैंने घर के ही मसाले डाले हैं, कोई एक्स्ट्रा मसाला इसमें नहीं डाला। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बना रही हूँ, वो भी प्रेशर कुकर में, और इतनी टेस्टी बनेगी कम मसालों में तो आप खाते ही रह जाएंगे, बार बार खाने का मन करेगा। ये देखिए कि मैंने मसाले डाल करके थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे ही पकने के लिए छोड़ दिया था और बीच बीच में हम क्या करेंगे, चलाते जाएंगे ताकि जो ये मसाला है वो जले ना बिल्कुल भी। अब फिर से इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। फिर आप देख सकते हैं कि जो इसका Oil है वो निकलने लगा है। मैंने ज़्यादा Oil इसमें नहीं डाला, हम ज़्यादा Oil नहीं खाते हैं इसलिए मैंने कम ही डाला है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर इसमें हम क्या करेंगे, जो आलू बैंगन हमने काट के रखे हैं वो डाल देंगे फटाफट से। आलू बैंगन मैंने डाल दिया है। फिर इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि अच्छे से हम इसे भून सकें मसाले के साथ, और अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे। मसाले के साथ सब्ज़ी को ऐसे भूनने से सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये देखेंगे दो से तीन मिनट के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे इसे भूनने के लिए, यानी पकने के लिए। बीच बीच में इसे चलाते रहना है इसे। देखेंगे अच्छे से मिक्स कर दिया है और थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे और छोड़ देंगे और बीच बीच में अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। ये देखेंगे जब हमने पानी डाला था वो अच्छे से सूख चुका है और अच्छे से इसको ये भून चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें तरी का पानी डालेंगे, थोड़ी देर के लिए और भून लेंगे और इसमें डालेंगे तरी का पानी। जितना आपको तरी चाहिए, अगर पतली चाहिए या गाढ़ी चाहिए उस हिसाब से आप कर सकते हैं। मैंने इसमें एक गिलास पानी डाला है, एक से डेढ़ गिलास पानी, और प्रेशर कुकर को बंद कर देंगे और इसे पाँच मिनट तक पका लेंगे। देखिए पाँच मिनट के बाद देखेंगे, ये देखेंगे मैंने कुकर को खोल दिया है और जो आलू है वो अच्छे से पक चुके हैं, बैंगन भी अच्छे से पक चुके हैं। आप देख सकते हैं कि इसकी जो तरी है वो गाढ़ी गाढ़ी सी है, रस्मी सी है, ऐसे ही अच्छी लगती है, इसमें पतली तरी अच्छी नहीं लगती है। ये देखेंगे अब इसमें डाल देंगे धनिया, धनिया से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, ये ऑप्शनली है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर इसे हम करेंगे सर्व। देखा ना कितनी झटपट से ये aloo baingan ki sabji बन करके तैयार हो गई। अब इसमें मैंने यहाँ पे ले लिया है एक चम्मच घी या Oil, कोई भी ले सकते हैं। फिर यहाँ पे मैंने इसमें डाल दिया है कश्मीरी लाल मिर्च आधे चम्मच। अगर आप चाहें तो इसमें हींग भी डाल सकते हैं, ऊपर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मैंने पहले से ही डाल दी थी इसलिए मैंने हींग अब नहीं डाली इसमें। अच्छे से मिक्स कर दिया। ये देखेंगे हमारी aloo baingan ki sabji बन करके है तैयार। आप भी रेसिपी ट्राई कीजिए, आपको रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी एक नई वीडियो के साथ। राधे राधे जी।